नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान असमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। तो राजधानी लखनऊ में नगर निकाय चुनाव को लेकर सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। सभी महापौर और पार्षद प्रत्याशी पूरे जी जान से चुनाव प्रचार में जुटे हैं। तो चाय की दुकान से लेकर गली मोहल्ले के नुक्कड़ पर चुनाव को लेकर ही चर्चा हो रही है। तो वहीं राजधानी का मतदाता बहुत खामोशी से बनते बिगड़ते समीकरणों पर नजर गड़ाए हुए है। लखनऊ में साल उन्नीस सौ पचानवे से भारतीय जनता पार्टी का नगर निगम पर एक छत्र राज रहा है, लेकिन इस बार समीकरण जरा बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। आमतौर पर पिछले चुनावों में भाजपा के सामने समाजवादी पार्टी ने चुनौती पेश करने की कोशिश की थी, लेकिन 2023 के निकाय चुनाव में बीजेपी को कांग्रेस पार्टी भी कड़ी टक्कर देते हुए दिख रही है। कांग्रेस ने इस बार संगीता जायसवाल के रूप में एक सशक्त महिला प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतारा है, जिनका राजनीतिक परिवेश से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, फिर भी वो एक सभ्य शिक्षित परिवेश से आती हैं। उनके पति राजेश जायसवाल राजधानी के जाने माने बिजनेसमैन होने के साथ साथ समाज सेवी भी है, जो लगातार लोगों की मदद करते आए हैं। तो बीजेपी और कांग्रेस के बीच उस बार कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है, क्योंकि लखनऊ का अगला मेयर कौन बनेगा इसकी दावेदारी लगातार हर एक पार्टी के प्रत्याशी जो है वो पेश कर रहे हैं। तो वहीं इस बार भाजपा के सामने कांग्रेस की प्रत्याशी कांटे की टक्कर दे रही है, क्योंकि लगातार वो बतौर समाज सेवी भी काम कर चुकी है और उनके पति ऑक्सीजन मैन के नाम से जाने जाते हैं। यही वजह है कि वो लोगों के बीच काफी लोकप्रिय हैं और लोगों का जनाधार भी उन्हें खासे तौर पर मिल रहा है और लगातार वो जनता के बीच जा रही हैं और जहां-जहां वो पहुंच रही हैं जनता का जनाधार भी उनको काफी मिल रहा है, क्योंकि वो लोगों के बीच एक लोकप्रिय चेहरा है। तो कांग्रेस के मेयर पद की प्रत्याशी लगातार जनता के बीच पहुंच रही हैं और जनता से जनाधार मांग रही हैं, साथ ही साथ जनता से यह अपील कर रही है कि वो उनके पक्ष में वोट डालें। चूंकि संगीता जायसवाल पर इस बार कांग्रेस ने दाव लगाया है और वो बतौर समाजसेवी भी लोगों के बीच काफी लोकप्रिय रही है। यही वजह है कि इस बार भाजपा और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर देखी जा रही है। हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।